सबसे पहले हम लोग का NPO में, ठीक है, देखो ध्यान से, सबसे पहले हम लोग का NPO में हम लोग का पहला सबसे पहले टॉपिक जो बनता है वो हम लोग का आता है receipt and payment account, ठीक है। क्या आता है? Receipt and payment account. और जो receipt and payment account हम लोग का ज्यादातर अगर लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आता है, ध्यान से सुनना, अगर लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आता है तो हम लोग का ज्यादातर क्वेश्चन में हम लोग का receipt and payment account बना के दिया हुआ रहता है और हम लोग इससे क्या बनाते हैं? Income and expenditure account, ठीक है। आज हम लोग क्या अभी फिलहाल क्या समझेंगे कि receipt and payment account कैसे बनाते हैं और इसमें और इसमें क्या अंतर है, इसमें क्या क्या एक्सपेंसेस और इनकम लिखा था। हम बहुत छोटा फॉर्मेट बनाए हैं, ठीक है, जो हम फॉर्मेट बनाए हैं वो बहुत छोटा है, ठीक है। इसमें से बहुत सारा टॉपिक हम हटा दिए हैं क्योंकि बाद में जैसे जैसे आएगा वैसे वैसे फिर हम लोग समझ के लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत होता है, इनकम भी बहुत होता है, सब लिखेंगे तो पूरा बोर्ड भर जाएगा। तो ध्यान दो यहाँ पर, सबसे पहले receipt and payment account जब भी बनाएंगे, ठीक है, receipt and payment account जब भी बनाएंगे सबसे पहले बैलेंस बीडी लिखाता है, ठीक है। Receipt and payment account जब भी बनाएंगे तो सबसे पहले हम लोग बैलेंस बीडी लिखते हैं। कैश भी हो सकता है और बैंक भी हो सकता है, कैश बुक जैसा बनता है। जितना पैसा आया, जितना रिसिप्ट होगा, ठीक है, जितना रिसिप्ट होगा वो टू में जाएगा और जितना पेमेंट होगा वो बाय में जाएगा। और इसमें हम लोग को ईयर को ध्यान में नहीं रखना है, वो किसी भी ईयर का पैसा आएगा तो रिसिप्ट में जाएगा और किसी भी ईयर का पैसा पेमेंट करेंगे तो हम लोग का किधर जाएगा? पेमेंट साइड जाएगा। सिर्फ हम लोग को क्या देखना है कि इसमें से हम लोग का कैश पेमेंट या बैंक पेमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है, इसमें ईयर नहीं देखना है। लेकिन जब हम लोग income and expenditure account बनाते हैं, जब ये बनाएंगे हम लोग income and expenditure account, ठीक है, तो हमेशा याद रखना इसमें हम लोग करंट ईयर का सिर्फ एक्सपेंसेस लिखेंगे और करंट ईयर का ही सिर्फ इनकम लिखेंगे। लेकिन हम लोग का इसमें ऐसा नहीं है, इसमें जो भी पैसा आएगा सब टू में और जो भी पैसा जाएगा वो बाय में जाता है, पेमेंट साइड में। इसका फॉर्मेट याद रखना, रिसिप्ट अमाउंट पेमेंट अमाउंट, ठीक। और ये रियल अकाउंट होता है, ये रियल अकाउंट होता है और ये हम लोग का क्या होता है? नॉमिनल अकाउंट होता है, ठीक है। तो हम लोग का नॉन प्रॉफिट जो ऑर्गेनाइजेशन होता है वो किस पे चलता है? चंदा पर चलता है, ठीक है। तो सब्सक्रिप्शन, ठीक है, सब्सक्रिप्शन का ही हिंदी होता है चंदा, ठीक है। तो इसमें देखो लास्ट ईयर का जो पैसा मिलेगा, करंट ईयर का जो पैसा मिलेगा और नेक्स्ट ईयर के लिए जो पैसा मिलेगा, तीनों एक साथ जोड़ के, ठीक है, तीनों हम लोग एक साथ जोड़ के हम लोग क्या कर देंगे? बाहर करेंगे, ठीक है। उसका जितना तरह का पैसा आएगा सब टू में जाएगा। वो डोनेशन हो सकता है, लेगेसी मतलब वसीयत से प्राप्त धन, ठीक है। अगर मान लो को वसीयत से प्राप्त धन मिलता है वो हो गया, एंट्रेंस फी प्रवेश शुल्क, sales of newspaper, local rent, sale of assets, interest investment, anything जो भी हम लोग का आएगा, ठीक है, इंटेंट और रिसिप्ट रहेगा तब लिखाएगा।
ठीक है, जो भी हम लोग का कैश में रिसीप्ट होगा A to Z इधर आएगा। और जितना तरह का पेमेंट हम लोग दो प्रकार का करते हैं, एक कैपिटल पेमेंट और एक रिवेन्यू पेमेंट। दोनों में क्या अंतर है? कैपिटल पेमेंट का मतलब होता है कि हम लोग एसेट्स खरीदे, वो बिल्डिंग हो सकता है, बुक हो सकता है, स्पोर्ट इक्विपमेंट हो सकता है, इन्वेस्टमेंट हो सकता है, फर्नीचर हो सकता है, मशीन हो सकता है, ठीक है। तो बहुत हम दो चार यहाँ लिख दिए हैं, बहुत सारा। कोई भी अगर हम लोग एसेट्स खरीदते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? कैपिटल पेमेंट बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? कैपिटल पेमेंट बोलते हैं। तो वो हम लोग का हम क्या बोले, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में ये नहीं देखना है कि हम लोग क्या खरीद रहे हैं, पैसा जा रहा है तो बाय में, पैसा आ रहा है तो टू में, वो हम लोग को अब चूज करना है। जब हम लोग क्वेश्चन समझेंगे, जिस समय पढ़ेंगे, उस समय हम लोग देख लेंगे कौन पैसा आ रहा है कौन जा रहा है। जब रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट बनाना रहेगा तो हम लोग आराम से देखेंगे पैसा आ रहा है तो टू में, जा रहा है तो बाय में। ये चीज़ और बता देते, जैसे हम लोग का सिर्फ डोनेशन लिख दिया, तो जैसे आप सिर्फ डोनेशन लिख देगा तो ऐसा हम लोग NPO पढ़ रहे हैं ना, तो डोनेशन हम लोग को आएगा, हम लोग डोनेशन किसी को देंगे नहीं, ठीक है। ज़्यादातर में क्या होगा, डोनेशन आएगा। उसके बाद जो हम लोग का बैलेंसिंग फिगर आएगा वो कैश या बैंक आएगा, ठीक है। कैश या बैंक, कैश दिया रहेगा तो कैश बैंक आएगा, बैंक दिया रहेगा तो कैश आएगा, और सिर्फ कैश दिया रहेगा तो सिर्फ कैश आएगा, उस क्वेश्चन पर डिपेंड करता है। तो ये हम लोग का जस्ट लाइक ये कैश अकाउंट जैसा हो गया। ये क्या है, कैश अकाउंट जैसा कैश बुक ही बना रहा है समझो। अब आ जाओ हम लोग रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में, ठीक है। अब आ जाओ हम लोग किसमें, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट जब हम लोग बनाएंगे तो सबसे पहला बात क्या है, ये हम लोग का क्या है, नॉमिनल अकाउंट है, ठीक है। नॉमिनल अकाउंट है। डेबिट साइड में हम लोग लिखेंगे एक्सपेंडिचर, क्रेडिट साइड में हम लोग लिखेंगे इनकम, ठीक है। डेबिट साइड में क्या लिखेंगे, डेबिट साइड में हम लोग का एक्सपेंडिचर और क्रेडिट साइड में हम लोग क्या लिखेंगे, इनकम लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखो एक हेडलाइन हम दिए हैं यहाँ पर कि all current year revenue expenditure. Revenue मतलब क्या होता है, ठीक है, रिवेन्यू का मतलब होता है, ठीक है, रिवेन्यू का मतलब होता है जो हम लोग डेली रोजमर्रा में जो खर्चा करते हैं उसको क्या बोलते हैं, रिवेन्यू, ठीक है। लेकिन एक चीज हम लोग यहाँ ध्यान देना, हम क्या लिखें, एक टॉपिक में हम एक टॉपिक में हम बताएं, किसी भी टॉपिक में होगा तो यही काम करना है। हम सैलरी में लिखें, हो सकता है रेंट में होगा, हो सकता है रिपेयर में होगा, हो सकता है एडवर्टीजमेंट में भी हो सकता है। तो देखो यहाँ क्या है, तुम ये फॉर्मूला हमेशा याद रख लेना। क्या याद रख लेना कि सैलरी, ठीक है, सैलरी हम एक एग्जांपल लिए किसी में भी, तो सैलरी आउटस्टैंडिंग ओ, देखो जो OS दे के लिखे ना, ऑब्लिक एस, आउटस्टैंडिंग CY मतलब करंट ईयर, ठीक है, CY मतलब करंट ईयर है, ठीक है, CY मतलब करंट ईयर है, PY मतलब प्रीवियस ईयर। लिख लो कहीं पर, अगर दिक्कत हो रहा है तो अभी लिख लो। CY मतलब करंट ईयर, जो वर्ष चल रहा है वो हम लोग उसको बोलते हैं करंट ईयर। PY मतलब होता है प्रीवियस ईयर, इसका मतलब क्या होता है, जो हम लोग का बीत गया, ठीक है, जो पिछला साल है।
तो हम लोग को ये चीज ही टॉपिक हम लोग को क्लियर करना, करंट ईयर और प्रीवियस ईयर। तो ध्यान दो यहाँ पर, तो आउटस्टैंडिंग करंट ईयर का प्लस होगा और करंट और आउटस्टैंडिंग प्रीवियस ईयर का क्या होगा, माइनस होगा। और ये टॉपिक हम लोग का दिया हुआ रहेगा क्वेश्चन में। एडवांस को ही प्रीपेड भी बोला जाता है, ये भी लिख लो कहीं पर अगर दिक्कत हो रहा है, क्योंकि हम सब कुछ छोटा सा फ्रेम में नहीं घुसा पा रहे हैं, ठीक है। एडवांस को ही क्या बोलते हैं, प्रीपेड भी बोलते हैं। एडवांस को क्या बोलते हैं, ऑनलाइन आ रहा है सबको समझ में आ रहा है, आवाज सब आ रहा है सबको ठीक से, ठीक है, तुम बिंदास होके पढ़ो। देखो यहाँ ध्यान से, तब क्या बोल रहे थे कि एडवांस को प्रीपेड लिख लो, ठीक है। हम यहाँ दोनों टॉपिक नहीं लिखे क्योंकि एक ही फ्रेम में हमको समझाना, तो पूरा फॉर्मेट को भी समझा देंगे, सब्सक्रिप्शन अकाउंट और क्या है कंज्यूमर स्टोर सब टोटल समझाएंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखो यहाँ पर, तो सबसे पहले आउटस्टैंडिंग करंट ईयर का प्लस होगा, प्रीवियस ईयर का क्या होगा, माइनस होगा। उसके बाद एडवांस मतलब प्रीपेड, प्रीपेड पिछले साल का प्लस होगा और करंट ईयर का क्या होगा, माइनस होगा, ठीक है। पिछले साल का प्लस होगा और करंट ईयर का क्या होगा, माइनस होगा। याद रखना उल्टा होता है, आउटस्टैंडिंग का उल्टा। उसके बाद एक हम सैलरी में एक एग्जाम्पल लिए हैं, ये किसी में भी ये एग्जाम्पल हो सकता है, रेंट भी रहेगा तो इसी तरह करेंगे, और दोनों साथ में नहीं भी रह सकता, सिर्फ आउटस्टैंडिंग भी रह सकता है, जो रहेगा मतलब ये फॉर्मूला पर पुट करना है। रेंट, अब जितना तरह का खर्च हम बहुत कम लिखे हैं, देखो इसमें हम जितना तरह का खर्च है, खर्च तो बहुत होता है, हम बहुत कम लिखे हैं। और कोई तरह का अगर हम कोई एसेट्स हम लोग अगर बेचते हैं, कोई फिक्स एसेट्स अगर हम लोग बेचते हैं और लॉस होता है तो इधर लिखेंगे to loss on sale of fix asset, profit होगा तो बाय साइड लिखेंगे, ठीक है। एक चीज हम लोग और ध्यान देंगे यहाँ पर, बाय साइड में हम लोग जाएंगे तो करंट ईयर का रिवेन्यू लिखेंगे, सिर्फ करंट ईयर का। अगर पिछला साल का दिया रहेगा तो फिर यही वाला फॉर्मूला लगाएंगे कि आउटस्टैंडिंग करंट ईयर का प्लस होगा, प्रीवियस ईयर का क्या होगा, माइनस होगा। प्रीपेड, एडवांस को प्रीपेड बोलते हैं, अभी बताइए थे, paid in advance, previous year का प्लस होगा, करंट एकदम याद कर लेना ये, आउटस्टैंडिंग करंट ईयर का प्लस, प्रीवियस ईयर का माइनस, एडवांस मतलब प्रीपेड, प्रीवियस ईयर का प्लस और करंट ईयर का क्या होगा, माइनस होगा, ठीक है। उसका जितना तरह का इनकम है, अब जितना तरह का इनकम बोलने का मतलब क्या है, आपको एसेट्स बेचेंगे, ध्यान देना यहाँ पर, अगर कोई एसेट्स बेचेंगे उसमें जो हम लोग को प्रॉफिट होगा वो यहाँ पर नहीं लिखाएगा, ठीक है। वो कैपिटल वो लिखाएगा, सॉरी वो लिखाएगा, मतलब कोई एसेट्स बेचेंगे वो जो कैश आएगा वो हम लोग यहाँ पर नहीं लिखेंगे, इनकम लिखना है हम लोग को, सिर्फ हम लोग को इनकम नेचर का जो है वो हम लोग को यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ध्यान से, लोकल रेंट हो गया, इंटरेस्ट इन्वेस्टमेंट हो गया, सेल ऑफ न्यूज़पेपर हो गया, profit on sale of assets हो गया, एंट्रेंस फी हो गया, एडमिशन फी हो गया। कुछ ऐसा टॉपिक है जो हम लोग इसमें नहीं लिखेंगे, जैसे लेगेसी, जो एक बार आता है, जो बार बार आता है उसको इनकम बोलते हैं, जो कभी कभी आता है उसको कैपिटल इनकम बोलते हैं। तो क्या क्या आता है कभी कभी, तो लेगेसी हो गया, इंडोमेंट फंड हो गया, ठीक है, डोनेशन, स्पेशल डोनेशन, मान लो डोनेशन है हम लोग का, डोनेशन मान के चलो डोनेशन फॉर बिल्डिंग है, डोनेशन फॉर एनीथिंग, कुछ भी, अगर डोनेशन फॉर कुछ लिख दिया, ठीक है, इनकम में हम लोग का डोनेशन भी जाएगा।
Income में हम लोग का क्या जनरल डोनेशन जाएगा, याद रखना कौन डोनेशन जाएगा, जनरल डोनेशन। अगर कोई भी डोनेशन में डोनेशन फॉर अगर लिख दिया कि donation for building, donation for library, donation for कोई भी फंड के लिए लिख दिया, तो यहाँ पर वो नहीं लिखाएगा, वो फिर लाइबिलिटीज हो जाएगा और उसको बोलते हैं स्पेशल डोनेशन, ठीक है। अगर डोनेशन हम लोग दे रहे हैं लेकिन जनरल फंड के लिए नहीं दे रहे, हम लोग किस लिए दे रहे हैं, तो लाइब्रेरी के लिए दे रहे हैं, उसको सिर्फ लाइब्रेरी में ही खर्च करना है, तो उसको स्पेशल डोनेशन बोलते हैं। तो अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे उसमें समझ जाएंगे। जो हम दो तीन टॉपिक क्लियर कर दिए, लेगेसी रहेगा नहीं लिखना, इंडोमेंट फंड रहेगा तो नहीं लिखना, और स्पेशल डोनेशन रहेगा तो नहीं लिखना, ठीक है। ये सब टॉपिक हम लोग का क्या होता है, कैपिटल इनकम कहलाता है, तो ये सब हम लोग नहीं लिखेंगे। लाइफ मेंबर फी, सॉरी एक याद आ गया, एक लाइफ मेंबर फी रहेगा ना, वो इनकम साइड में आ सकता है। लाइफ मेंबर फी रहेगा, लाइफ मेंबर, ये लाइबिलिटीज होता है, हमेशा याद रखना, ये हम लोग का लाइबिलिटीज होगा, इनकम होगा। और लाइफ मतलब एक साथ हम लोग एक ही बार वो लाइफ टाइम के लिए मेंबर बन गया, तो हमेशा याद रखना वो हम लोग का क्या कहलाएगा, ये लाइबिलिटीज कहलाएगा, वो कभी भी यहाँ पर नहीं आएगा, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट एक ले लो। इसमें रुक जाओ, एक इसमें इसको, इसमें जो हम लोग का प्रॉफिट आएगा, क्योंकि देखो NPO है, Non Profit Organisation, इसमें नेट प्रॉफिट नहीं होगा, इसमें नेट प्रॉफिट नहीं होगा, तो याद रखना इसमें सरप्लस आता है, और इसमें और इधर घटेगा तो डिफिसिट आएगा, डिफिसिट मतलब कमी, तो दोनों में से एक ही आएगा, या तो कमी या तो सरप्लस, ठीक है। लिख लो इसको, स्क्रीनशॉट लो एक। अब देखो यहाँ पर ध्यान से एक टॉपिक और बता रहे हैं, फंड बेस अकाउंटिंग, ठीक है, फंड बेस अकाउंटिंग, ठीक है। फंड बेस अकाउंटिंग क्या होता है कि हम लोग का ना कुछ ऐसा मतलब स्पेशल कुछ टॉपिक के लिए हम लोग फंड बना के रखते हैं, जैसे स्पोर्ट फंड, ठीक है, स्पोर्ट फंड हो गया, टूर्नामेंट फंड हो गया, प्राइज फंड हो गया, तो सबको सब का क्या, अगर किसी का फंड बना हुआ है, ठीक है, अगर हम लोग का किसी का फंड अगर बना हुआ है तो उससे जितना रिलेटेड एक्सपेंसेस होगा उसी से माइनस होगा, और उससे जितना रिलेटेड इनकम रहेगा वो उसी में क्या होगा, प्लस। और हमेशा याद रखना ये बैलेंस शीट में हम लोग का लायबिलिटी साइड में जाएगा, किधर जाएगा, बैलेंस शीट का लायबिलिटी साइड में जाएगा। लायबिलिटी में पार्टिकुलर अमाउंट नहीं लिखना, ठीक है। बैलेंस शीट में हम लोग का होता है लायबिलिटीज, अमाउंट, एसेट्स और अमाउंट। देखो लायबिलिटीज फंड में देखो स्पेसिफिक फंड लिख देते हैं यहाँ, स्पेसिफिक फंड यहाँ पर लिख देंगे। अब देखो जो भी फंड है, यहाँ प्राइज फंड भी हो सकता है, टूर्नामेंट फंड भी हो सकता है, और मैच फंड भी हो सकता है, एनीथिंग कुछ भी रहेगा, किसी भी प्रकार से रिलेटेड टू मतलब फंड से रिलेटेड कोई भी इनकम रहेगा तो इसमें प्लस कर देना, ठीक है। जैसे डोनेशन फॉर फंड, डोनेशन फॉर फंड, मान लो फंड में डोनेशन आ रहा है, ठीक, या तो फिर इंटरेस्ट ऑन फंड, मान लो फंड में हम लोग का इंटरेस्ट भी आ रहा है। तो जो टॉपिक से, जो इनकम से हम लोग का क्या होगा, फंड हम लोग का इंक्रीज करेगा, उसको क्या करना है बताओ, जोड़ देना है। और एक्सपेंसेस रिलेटेड टू फंड, और फंड से रिलेटेड अगर एक्सपेंसेस रहेगा तो माइनस कर देना। फॉर्मेट यही है, अब कुछ भी रह सकता है। सब्सक्रिप्शन फॉर मान लो मैच फंड है तो जोड़ देंगे, मैच एक्सपेंसेस रहेगा माइनस हो जाएगा, ठीक है। मैच फंड के बारे में बता रहे हैं। आपको इन्वेस्टमेंट भी बना रहेगा, ठीक है, स्पेसिफिक फंड इन्वेस्टमेंट रहेगा, इधर लिख देना। अब यहाँ बैलेंस शीट को बराबर मत करने लगना, ठीक है। ये सब किस में होता है, तो मैच फंड हो गया, प्राइज फंड हो गया, टूर्नामेंट फंड हो गया, जनरल फंड नहीं आएगा, ठीक है। तो वो सब से रिलेटेड जो भी एक्सपेंसेस रहेगा वो इसमें सब माइनस हो जाएगा। और कभी मान लो ऐसा कंडीशन आ जाता, बनाता होगा तो देखता होगा, कभी कभी ऐसा कंडीशन आ जाता था कि फंड बैलेंस से ज़्यादा एक्सपेंसेस हो गया, ठीक है, फंड बैलेंस से ज़्यादा क्या हो गया, एक्सपेंसेस हो गया। ऐसा कंडीशन में जो एक्सेस होगा यहाँ तो नील हो जाएगा, मान के चलो 100 रुपये यहाँ आया, 100 रुपये खर्च है तो यहाँ नील हो जाएगा। अगर मान लो यहाँ 100 रुपया और खर्च 105 रुपया है तो यहाँ 100 करके नील कर देंगे, जो 5 रुपये एक्स्ट्रा होगा वो हम लोग का जाएगा रिसिप्ट एक्सपेंडिचर साइड, कहाँ जाएगा वो एक्सपेंडिचर साइड चल जाएगा। तो ये हम लोग का क्या हो गया, फंड बेस्ड अकाउंटिंग, ठीक है, ये हम लोग का हो गया फंड बेस्ड अकाउंटिंग। इसके बाद देखते हैं क्या है, इसके बाद हम लोग का सब्सक्रिप्शन है, ठीक है, इसको ले लो स्क्रीनशॉट एक। NPO में सबसे बड़ा झमेला है सब्सक्रिप्शन का, ठीक है। सब्सक्रिप्शन क्या होता है ना कि जब ये कुछ जो कुछ मेंबर होता है कभी देता है, कभी कुछ बाकी रख लिया, कुछ एडवांस में दे दिया, लेकिन हम लोग को तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्या लिखना है, करंट ईयर का लिखना है। इसी में हम लोग का, तो देखो अगर मान के चलो इसका हम दो फॉर्मेट बता रहे हैं, एक अकाउंट बता रहे हैं और एक स्टेटमेंट बता रहे हैं, तो दोनों में से कब क्या लगाना है, तो अगर मेंबर सब दिया हुआ रहेगा तो अकाउंट बना के ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अकाउंट बनाएंगे सब्सक्रिप्शन अकाउंट, ठीक है। पार्टिकुलर, देखो इसका फॉर्मेट बता देते हैं, पार्टिकुलर अमाउंट, पार्टिकुलर अमाउंट। तो देखो इधर लिखेंगे टू आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, ठीक है, बीडी लिख देते हैं, बीडी मतलब यहाँ प्रीवियस ईयर में जो प्रीवियस ईयर का रहेगा ना, पीवाई हम बार बार बोल दिए थे, पीवाई को लिख लेना प्रीवियस ईयर। तो जो पहले से हम लोग का सब्सक्रिप्शन रहेगा, पहले का पिछले साल का बाकी प्रीवियस ईयर को उसको यहाँ लिखेंगे। और एडवांस ठीक है, एडवांस जो रहेगा, advance subscription in previous year या तो बीडी, इसको जो भी लिखना है, ठीक है, पिछले साल का जो एडवांस रहेगा उसको यहाँ लिखना है, और यहाँ भी लिख ही देते हैं इन प्रीवियस ईयर। अब सुनो, यहाँ पर यही दो हम लोग लिख दिए ना, अब इसी से पूरा बना देंगे। देखो आउटस्टैंडिंग प्रीवियस ईयर यहाँ है तो करंट ईयर यहाँ आएगा, उल्टा side, outstanding subscription current year, ठीक। एडवांस प्रीवियस ईयर इधर है तो current year advance subscription current year यहाँ पर आएगा। तो देखो हम लोग का चार टॉपिक तो क्लियर हो गया, अब दो टॉपिक और हम लोग को इसको बीच में घुसाना है। तो यहाँ पर लिखेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, ठीक है। इनकम एंड एक्सपेंडिचर कैसे, यहाँ क्या लिखेंगे, मेंबर इनटू सब्सक्रिप्शन, ठीक है, जितना मेंबर पर मेंबर जितना देगा मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख देंगे। इधर क्या लिखेंगे, बाय बैंक, टोटल सब्सक्रिप्शन कितना मिला है, टोटल सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, ठीक है। अब यहाँ करंट ईयर में हम प्रीवियस ईयर भी लिख रहे हैं, बताते हैं क्यों। सुनो दोनों क्यों लिखे, मान के चलो प्रीवियस ईयर में क्या था बाकी, 100 रुपया था, कितना बाकी था, 100 रुपया। क्वेश्चन में क्या लिखा, 80 रुपया ही अभी मिला है, ठीक है, कितना मिला है, 80 रुपया, तो 20 रुपया अभी भी बाकी है, तो जो बाकी रहेगा ना ऐसा कंडीशन में तो ये बहुत कम रेयर केस में आएगा, तब यहाँ प्रीवियस ईयर का कुछ बाकी हम लोग का लिखाएगा, ठीक है। तो बोलने का मतलब क्या, आउटस्टैंडिंग जो पिछले साल का जो बैलेंस है सब्सक्रिप्शन का वो यहाँ लिखाएगा, और करंट ईयर में जितना सब्सक्रिप्शन बचेगा बाकी वो इस साल का भी हो सकता है, पिछले साल का भी हो सकता है, तो जो यहाँ पर हम लोग का लिखाएगा। बैंक में जितना टोटल सब्सक्रिप्शन चाहे किसी वर्ष का हो, बाय बैंक में लिखा जाएगा। एडवांस पिछले साल का रहेगा तो लिखेंगे और करंट ईयर का यहाँ लिखेंगे। अब देखो 1 2 3 ये तीनों दिया रहेगा, ये दोनों दिया रहेगा तो ये बैलेंसिंग फिगर आएगा, ये तीनों दिया रहेगा, ये दोनों दिया रहेगा तो ये वाला बैलेंसिंग फिगर आएगा। अब 6 में से एक मिसिंग रहेगा, ठीक है, 6 में से एक मिसिंग रहेगा तो एक निकल जाएगा, ठीक है। इसको ले लो इसका स्क्रीनशॉट, उसके बाद जब ये ले लेगा उसके बाद एक हम स्टेटमेंट तरीका से वही बता रहे हैं कि अगर मान लो मेंबर ला क्वेश्चन नहीं रहेगा तो हम लोग स्टेटमेंट के तरीका से किस प्रकार से इसको सब्सक्रिप्शन अकाउंट को बनाएंगे। हम लोग कब बनाएंगे तो यहाँ लिखेंगे, जब मेंबर सबका क्वेश्चन नहीं दिया रहेगा दैट हम लोग लिखेंगे subscription received during the year, during the current year. जितना हम लोग आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन रहेगा पार्टिकुलर अमाउंट फॉर्मेट दे सकता है, नहीं भी देगा तो चलेगा। Add outstanding subscription current year का प्लस हो जाएगा। अब प्रीपेड, ठीक है, प्रीवियस ईयर का प्लस हो जाएगा और प्लस करके यहाँ लिखेंगे, फिर ये दोनों प्लस करके यहाँ लिखेंगे। Less outstanding subscription current year के, वहाँ करंट है तो यहाँ प्रीवियस ईयर हो जाएगा, और प्रीपेड वहाँ प्रीवियस ईयर है तो यहाँ पर करंट ईयर हो जाएगा। और यहाँ पर इसको माइनस कर देंगे और जो बचेगा, ठीक है, जो बचेगा वो हम लोग का कहलाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में ये ट्रांसफर हो जाएगा। ठीक है, ये लिख लो। इसके बाद एक अब हम लोग पढ़ते हैं एक और फॉर्मेट हम लोग का इसमें होगा कंज्यूमेबल स्टोर के बारे में। कुछ ऐसा हम लोग का क्या बोलते हैं, ऐसा स्पोर्ट मटेरियल हो गया या कुछ हो गया, ये सब क्या होता है ना कि हम लोग का कंज्यूम होता है, तो उसके बारे में बताने जा रहे हैं। तो पहले इसको स्क्रीनशॉट एक ले लो। यूज करते हैं वैसे वैसे उसका मात्रा क्या होते जाता है, कम होते जाता है। जैसे स्टेशनरी हो गया, खेल कूद का मटेरियल हो गया, पोस्टेज हो गया, मेडिसिन हो गया, इस सब में हम लोग को इस तरह से निकालेंगे जो अभी हम लिखने जा रहे हैं। ठीक है, अब सुनो यहाँ पर इसको कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर एक हम स्टेटमेंट बना देते हैं तब ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जानता ही अकाउंट में अगर कुछ नहीं रहेगा तो पार्टिकुलर अमाउंट हम लोग लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ लिखेंगे सबसे पहले पेमेंट फॉर स्टेशनरी। देखो हम एक एग्जांपल स्टेशनरी लिए, यहाँ मेडिसिन भी हो सकता है, स्पोर्ट मटेरियल भी हो सकता है, ठीक है, पोस्टेज एंड स्टाम्प्स भी हो सकता है। एड, अब एड पर ध्यान दो, जो एड होगा उसी का उल्टा फिर लेस होगा। ठीक है, तो देखो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर लिखेंगे ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक, ठीक है, प्लस होगा, बाहर में लिख देते हैं डायरेक्ट। ओपनिंग स्टॉक के बाद हम लोग का आ जाएगा एडवांस पेमेंट टू क्रेडिटर। ठीक है, हम लोग अगर एडवांस दिए हैं क्रेडिटर को प्रीवियस ईयर का तो प्लस हो जाएगा। ठीक, और क्लोजिंग क्रेडिटर, क्लोजिंग एकदम फॉर्मेट याद रहेगा तो इसी पे वहाँ पे अमाउंट दिया रहेगा, हम लोग को पुट कर देना है। ठीक है, तीनों चारों प्लस करके हम लोग यहाँ लिख देंगे लेस। अब इसी का उल्टा लिख दो, ओपनिंग स्टॉक है तो हम लोग क्या लिख देंगे, क्लोजिंग स्टॉक। ठीक है, ओपनिंग स्टॉक है तो यहाँ क्या लिख देंगे, क्लोजिंग स्टॉक लिख देंगे। यहाँ प्रीवियस ईयर है तो नीचे में हम लोग करंट ईयर कर देंगे, advance payment to Creditor current year, वहाँ क्लोजिंग डेटर है तो यहाँ क्रेडिटर है तो यहाँ कर देंगे ओपनिंग क्रेडिटर, और तीनों जोड़ के यहाँ पर माइनस कर देंगे और जो यहाँ पर आएगा वही हम लोग का इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में लिखाएगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में, ठीक है। वही सब टॉपिक हम लोग का फिर कहाँ लिखाएगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में, ठीक। कैपिटल फंड, पूंजी कोष। सुनो, हम लोग इसको क्या करते थे पहले, हम लोग मतलब बिजनेस में अगर हम लोग रहते हैं तो इसको क्या बोलते हैं, कैपिटल बोलते हैं, लेकिन Non profit organization में इसको बोला जाता है कैपिटल फंड। तो कैसे निकालेंगे, तो देखो याद रखना, और कब निकालेंगे, ठीक है। जब भी बैलेंस शीट बनाने बोलेगा तो फिक्स है कि कैपिटल फंड हम लोग को निकालना पड़ेगा। तो इसमें देखो सुनो ध्यान से, ओपनिंग या तो ऐसे लिखते हैं, ओपनिंग नहीं लिखते हैं, लिखते हैं क्या, एसेट्स, ठीक है, एसेट्स एट बिगनिंग लिख देते हैं क्या, एसेट्स एट बिगनिंग करके एट बिगनिंग ऑफ ईयर, ठीक है। शुरू जो भी वर्ष है हम लोग का उसका सबसे फर्स्ट में, ठीक है, शुरू में हम लोग का क्या क्या एसेट्स है, ठीक है। जैसे मान के चलो कैश है, बिल्डिंग है, प्लांट है, डेटर है, ETC लिख देते हैं। कुछ भी मान लो दिया रहेगा सबको एक साथ जोड़ देंगे, ठीक है, सबको एक साथ क्या करेंगे, जोड़ देंगे। और less liabilities at beginning, beginning मतलब जो वर्ष के शुरुआत में, ठीक है। जैसे मान के चलो दिया हुआ रहेगा, ओपनिंग क्लोजिंग सब में दिया रहेगा, क्रेडिटर हो गया, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हो गया, ठीक है, और कुछ भी और सारा बहुत सारा टॉपिक दिया हुआ रहता है, बैंक ओवरड्राफ्ट हो गया, कुछ जो भी क्वेश्चन पर डिपेंड करता है क्या दिया हुआ है। तो मतलब बोलने का मतलब क्या है, opening assets minus opening liabilities equal to capital fund. और कैपिटल फंड कब निकालेंगे, जब बैलेंस शीट हम लोग को बनाने के लिए दिया रहेगा और प्लस पिछले साल का एसेट्स और लाइबिलिटीज दोनों हम लोग का दिया हुआ रहेगा, या तो सिर्फ एसेट्स भी दिया रहेगा तो लाइबिलिटीज नील माल के बन जाएगा, यानी एसेट्स और लाइबिलिटीज पिछले साल का दिया हुआ रहेगा तो assets minus liabilities equal to capital fund होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख देते हैं, life member fee legacy endowment fund, ठीक है, स्पेशल डोनेशन या डोनेशन फॉर स्पेशल पर्पस, ठीक है, ये सब टॉपिक हो गया, तो ये सब हमेशा याद रखना। और एडवांस सब्सक्रिप्शन करंट ईयर, ये सब रहेगा तो हमेशा याद रखना, ये बैलेंस शीट का लायबिलिटी साइड जाएगा, फाइनल बैलेंस शीट का, ठीक है, हमेशा कहाँ जाएगा, लायबिलिटीज साइड, ठीक है। यही सब ज़्यादा हम लोग को दिक्कत करता है, life member fee, legacy, endowment fund, ठीक है, स्पेशल डोनेशन और सब्सक्रिप्शन सब। अब सब्सक्रिप्शन में भी अगर उस तरह से स्पेशल कुछ लिखा रहेगा तो सब्सक्रिप्शन में भी यही सब टॉपिक हम लोग करेंगे, ठीक है। और तो इसमें वैसा कुछ है नहीं।